हेलो एवरिवन वेलकम अगेनी लंगरी देतिमन गौर्मेंट ओफ इंडिया की तरफ से पर्मानेंट वैकेंसी निकाली गई है टैंथ पास स्टुडेंट यहां एप्लिकेशन फॉर्म डाल सकते हैं पद का नाम है मल्टी टास्किंग स्टाफ सेलरी पचास हजार आप लोगों को मिलेगी सरकारी नौकरी है औल इंडिया मेल फीमेल यहां पर एप्लिकेशन फॉर्म डाल पाएंगे तो चलिए नोटिफिकेशन में बाकी सारी चीज़े डेटेल में जानेंगे जॉब लोकेशन क्या रहने वाली है यहां पर आप देख सकते हैं number of vacancy MTS messenger की जो vacancy है इसमें 13 post है category wise जो है बटी हुई है scale of pay की अगर हम बात करें तो यहां पर देख सकते हैं 18,000 से लेकर 56,900 तक जो है आप लोगों को सेलरी मिलेगी age limit जो है 18 से 25 साल तक यहां पर रहने वाली है इसके लावा age relaxation बिलकुल भारत सरकार की norms के according मिलेगा qualification जो है वो केवल 10th मांगी गई है desirable में है एक साल का experience है बाकी नहीं है तो भी आप form fill कर सकते हैं क्योंकि यहां पर जो essential qualification है वो केवल और केवल 10th मांगी गई है MTS में आगे भी जो है कई vacancy है तीन पोस्ट है यहां पर और बाकी सभी चीज़ें qualification, pay scale और age limit सभी की समान है दो vacancy cook की है, washerman की है उसके बाद MTS gardener की जो vacancy है एक vacancy है यहां पर भी 10th और 18 से लेकर 25 साल जो है उम्र कही गई है job location जो है रहने वाली है पूना रहेगी, मुंबई, देवलाली और एहमद नगर यानि गुजरात में age limit, unreserved category की 18 से 25 साल है यानि general category की OBC की 18 से 28 है SCSD की 18 से 30 साल एक जो है आप लोगों का यहां पर exam conduct करवाया जाएगा, return exam होगा और यहां पर ध्यान दे, a return test will be held which will have question of the level of 10th, 12th IDI यहां पर जो exam होगा तो उसमें question जो है वो 10th, 12th level के question आप से पूछे जाएगे और permanent post रहने वाली है, यहां पर male और female दोनों ही eligible रहेंगे तो यदि आप interested है, job search कर रहे हैं, तो आप जरूर यहां पर form fill कर सकते हैं तो यह जो है इसकी main website है, headquarters southern command यहां पर आपको नजर आ रहा है, group C recruitment application form, application registration is open now ठीक है, तो यह आप लोगों को complete information मैंने दी है, बाकि इसका link मैं आप लोगों को share कर दूँगी मिलेंगे next video में, thank you